नमस्कार दोस्तों, MyOnlinePrep के परिवार में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, BPSC Previous Year Questions के विश्लेषण के सीरीज में आज हम पढ़ेंगे 60 से 62वीं बीपीएससी में जो पूछे गए क्वेश्चंस है, modern history, Indian modern history और बिहार modern history से जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं 60 से 62वीं बीपीएससी में, आज हम उसको जो है विश्लेषण करेंगे। दोस्तों, जितने भी मैं वीडियो बना रहा हूं, चाहे history का हो, आगे आने वाले समय में पॉलिटी का हो, फिर ज्योग्राफी का हो, फिर हम एंशिएंट और मिडाइवल history का भी हम बनाएंगे। तो आप इस वीडियो को बार-बार पढ़िएगा, क्योंकि मैं बार-बार इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि जो भी आप देख रहे होंगे इस वीडियो को, जो भी वो देख रहे होंगे कि इस जो क्वेश्चंस है उसी के इर्द गिर्द जो है घुमा फिरा के जो है क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं बीपीएससी के द्वारा। कई बार जो है question same to same repeat होते हैं। इसीलिए मैं बार-बार बोलता हूं कि आपकी जो स्ट्रेटजी होनी चाहिए BPScprelims पास करने का, वो यही कि आप प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस को जो है बार-बार जो है उसको पढ़िए, दोहराइए। तो आप ये वीडियो को जितनी बार देखिएगा उतनी आपके लिए जो है आने वाले एग्जाम के लिए फायदे साबित होंगे। तो अब आइए हम 60 से 62वीं बीपीएससी के क्वेश्चंस को देखते हैं, जिसमें पहला क्वेश्चन है आपको कि किस वायसराय के काल में राय बहादुर और खान बहादुर की उपाधि भारतीयों को प्रदान की जाने लगी। आपसे पूछ रहा है कि किस गवर्नर जन, किस वायसराय के समय में भारतीयों को राय बहादुर और खान बहादुर की उपाधि की प्रदान की गई, उस समय में भारत का वायसराय कौन था? तो इसका आंसर हो जाएगा लॉर्ड लिटन। लॉर्ड लिटन के बारे में मैंने आपको बताया था कि vernacular, vernacular press act, press act जो कानून बना था, प्रेस एक्ट जो पारित हुआ था, एक्ट जो पारित हुआ था, उस समय में गवर्नर जनरल सॉरी वायसराय कौन थे? तो लॉर्ड लिटन थे। और ये भी याद रखिएगा, द्वितीय अफगान युद्ध, द्वितीय अफगान युद्ध, द्वितीय अफगान युद्ध के समय में जो वायसराय थे वह कौन थे? तो लॉर्ड लिटन साहब थे। इसको भी याद रखिएगा। लॉर्ड रिपन के समय में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट कानून को जो है खारिज कर दिया गया था, ये कानून को जो है निरस्त कर दिया गया था। किस समय में? लॉर्ड रिपन के समय में। और लॉर्ड रिपन के समय में ही हर 10 वर्ष के बाद जो जनगणना की जो शुरुआत हुई 1881 में, वो लॉर्ड रिपन के समय में। मगर भारत में पहली जनगणना की जो शुरुआत हुई 1872 में, वह लॉर्ड मयो के समय में। हमने पिछले वीडियो में इसको विस्तार पूर्वक बताया है। लॉर्ड डफरिन के बारे में तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो 1885 में हुई, 28 दिसंबर 1885 में, उस समय में जो भारत, जो भारत के वायसराय थे वो कौन थे? तो लॉर्ड डफरिन थे। इनको याद रखिएगा। अब आइए हम नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है द्वैत शासन का जनक।
गौर से देखिए क्वेश्चंस को, कई बार लोग क्वेश्चंस गलत कर देते हैं। द्वैत शासन का जनक जैसे ही आता है हम हमारे दिमाग में चलता है कि रॉबर्ट क्लाइव, मगर ऑप्शन में देखिए इसीलिए पहला जो ऑप्शन रखा है वो लॉर्ड क्लाइव। तो कई बार लोग जो है इसके पूरे नाम पढ़ने नहीं पढ़ते हैं, क्लाइव मार के आंसर टिक कर देते हैं। तो यहां पे आप याद रखिएगा उनका नाम था रॉबर्ट क्लाइव नाम था, रॉबर्ट क्लाइव, रॉबर्ट क्लाइव नाम था, इसको अभी याद रखिएगा। मगर यहां रॉबर्ट क्लाइव भी रहता तो आंसर जो है सही नहीं रहता। क्यों? क्योंकि द्वैत शासन का जनक जो माना जाता है सर, सर लियोनेल कार्टिस को जो है द्वैत शासन का जनक माना जाता है। अब, अब ये है कि सर आपने बताया था कि द्वैत शासन का जनक जो है रॉबर्ट क्लाइव को माना जाता है। कब? जब क्वेश्चंस में ये पूछा जाए कि बंगाल में द्वैत शासन की व्यवस्था किसने की, बंगाल में द्वैत शासन का जनक किसे कहा जाता है, ठीक है, तब वहां पे आंसर हो जाएगा रॉबर्ट क्लाइव। द्वैत शासन जनक जो है रॉबर्ट क्लाइव जो है 1775 ईस्वी से में वो लगाते हैं, 1775 नहीं सॉरी 1765 ईस्वी में जो है बंगाल में पहली बार द्वैत शासन की व्यवस्था होती है। और 1772 ईस्वी में, 1772 ईस्वी में जब बंगाल का गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स बनते हैं तो वो क्या करते हैं कि द्वैत शासन को जो है समाप्त कर देते हैं बंगाल में। यहां पूछ रहा है द्वैत शासन का जनक किसे कहा जाता है, तो सर लियोनेल कार्टिस को, ठीक है। नेक्स्ट है सुरेंद्र नाथ बनर्जी को भारतीय सिविल सेवा से हटा दिया गया। कब हटा दिया गया? हमने इसके बारे में विस्तार पूर्वक पिछले वीडियो में आपको जो है बताया था कि 1874 में इन्हें सिविल सेवा पद से हटा दिया गया। ये दूसरे भारतीय थे जिन्होंने इंडियन सिविल सर्विस के एग्जाम को पास किया था, ठीक है। पहले भारतीय कौन थे? सत्येंद्र नाथ टैगोर, जो रविन्द्रनाथ टैगोर के बड़े भाई थे। और 1876 ईस्वी में इन, इन्होंने इंडियन एसोसिएशन की, इन्होंने भारतीय संघ की इन्होंने स्थापना की। यहां से यहां पूछ रहा है कि कब उन्हें पद से हटा दिया गया, तो आंसर क्या हो जाएगा? 1874 ईस्वी में इन्हें पद से हटा दिया गया, आईसीएस के पद से। नेक्स्ट है संताल विद्रोह। देखिए हर बार जो है बीपीएससी किसी न किसी विद्रोह के बारे में पूछता है। संताल विद्रोह कब हुआ, नील विद्रोह कब हुआ, सन्यासी विद्रोह कब हुआ, ठीक है, मुंडा विद्रोह कब हुआ, ठीक है। तो ये सब क्वेश्चंस पूछता है। संथाल विद्रोह के बारे में जो है कई बार क्वेश्चंस पूछा गया, तो आपको पता है संथाल विद्रोह कब हुआ, 1855 और 56 ईस्वी में। 1831-32 में कौन सा विद्रोह हुआ, कोल विद्रोह हुआ, इसको भी आपको पता होना चाहिए। उसके बाद हम देखते हैं क्या नील विद्रोह अठारह और 60 में, अठारह और 60 में कौन सा विद्रोह होता है, नील विद्रोह होता है। सन्यासी विद्रोह कब होता है, सत्रह से लेके 1800 ईस्वी में जो है आपको सन्यासी विद्रोह जो है देखने को मिलता है, ठीक है।
नेक्स्ट है, अखिल भारतीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? अखिल भारतीय कांग्रेस नहीं, सॉरी, अखिल भारतीय किसान कांग्रेस की स्थापना कब हुई? कई बार जो है घुमा फिरा के क्वेश्चंस पूछता है। अखिल भारतीय किसान कांग्रेस का संबंध किससे है? तो स्वामी सहजानंद सरस्वती, जिन्होंने इसकी स्थापना की थी। तो यहाँ पूछ रहा है कब हुई थी, तो कब हुई थी? 1936 में। पहला जो है अखिल भारतीय जो है किसान कांग्रेस की जो है सभाएं भी हुई थी, जिसमें पहला अध्यक्ष कौन थे? स्वामी सहजानंद सरस्वती, और उसके पहले महासचिव कौन थे? तो एम एन जी रंगा। फिर दूसरा 1937 में हुआ, जिसमें पहला अध्यक्ष जो, सॉरी, उनको उसमें 1937 में जो फैजपुर में हुआ, उस अधिवेशन की अध्यक्षता जो है अखिल भारतीय किसान कांग्रेस की एन जी रंगा ने किया। ठीक है, ये मैंने आपको बताया हुआ है। तो यहाँ पूछ रहा है कि स्थापना कब हुआ, तो 1936 में। कहाँ हुआ क्वेश्चन पूछ सकता है, तो लखनऊ में हुआ। कौन इसके अध्यक्ष थे? तो आपको स्वामी सहजानंद सरस्वती, इसको जो है आप याद रखिएगा। इससे पहले इसका नाम जो था अखिल भारतीय किसान, अखिल भारतीय किसान कांग्रेस नाम था। ठीक है, अखिल भारतीय किसान सभा इसकी जो है रख दी गई। अखिल भारतीय किसान कांग्रेस था और 1936 में इसका नाम रख दिया गया अखिल भारतीय किसान सभा। इसको भी याद रखिएगा, 1936 में इसका नाम बदल के अखिल भारतीय किसान सभा जो है रख दिया गया। नेक्स्ट है 1929 में खुदाई खिदमतगार का आयोजन किसने किया? इस ये भी क्वेश्चन पिछले वर्ष पूछे गया था, तो मैंने इसके बारे में आपको डिटेल डिटेल पूर्वक बताया था आपको। आप देख सकते हैं कि किस तरह से रिपीटेड क्वेश्चंस आ रहे हैं, ठीक है। इसीलिए मैं बार बार बोलता हूं प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस को आप यदि पढ़ते हैं तो आप आपको क्या होता है कि आपको आने वाले एग्जाम के लिए काफी मददगार साबित होता है। तो इसीलिए बहुत, जैसे history का हुआ, पॉलिटी हुआ, ज्योग्राफी हुआ, ठीक है, ये और इकोनॉमी का कुछ क्वेश्चंस रिपीट जो है प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस को यदि आप करते हैं तो आपका 70 से 80% क्वेश्चंस यहीं से आने की संभावनाएं रहती है। फिर बाकी जनरल साइंस और जो है करंट अफेयर्स जो है वो हर साल जो है जनरल साइंस से भी रिपीटेड रहते हैं, करंट, करंट अफेयर्स तो बदला हुआ रहता है। तो कहने का अर्थ हुआ ये आपका जो चार सब्जेक्ट है इसको यदि आप प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन से ये वीडियो देख के यदि आप तैयारी कर लीजिएगा तो आपका ज्यादा ध्यान कहाँ पे होना चाहिए फोकस, फिर जनरल साइंस और करंट अफेयर्स में होना चाहिए, जो बहुत सारे स्टूडेंट का वीक रहता है। तो ये इस पोर्शन को आप हमारे वीडियो के माध्यम से, चाहे आप इस बार एग्जाम दें या आने वाले, आने वाले 2-3 साल के बाद एग्जाम दें, तो आपको तैयारी जो है इसी आधार पे करना होगा, ठीक है। यकीन मानिए आप जो है इस वीडियो को देखने के बाद आप बीपीएससी के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस को बनाइए तो आपका कॉन्सेप्ट जो है और भी क्लियर होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट है, इसका आंसर क्या होगा, तो अब्दुल गफ्फार खां। अब्दुल गफ्फार खां को क्या बोला जाता है, सीमांत गांधी भी बोला जाता है। क्यों बोला जाता है सीमांत गांधी? क्योंकि असहयोग आंदोलन के समय असहयोग आंदोलन के समय में जो आज का पाकिस्तान है, सीमांचल एरिया, पेशावर का इलाका, वो सब एरिया में असहयोग आंदोलन की जो है जो करता धरता थे वो अब्दुल गफ्फार खान ही थे, जिनको सीमांत गांधी बोला गया। सीम, सीमांत सीमांत मतलब सीमांचल के एरिया के गांधी। उन्नीस सौ उनतीस में इन्होंने खुद खुदाई खिदमतगार की स्थापना की और साथ ही साथ ये इनको और इन्होंने एक और इसको खुदाई खिदमतगार को ही बोला जाता है लाल संगठन, लाल कुर्ता संगठन, ये भी याद रखिएगा, लाल कुर्ता संगठन। लाल कुर्ता संगठन का संबंध किन से है? तो याद रखिएगा अब्दुल अब्दुल गफ्फार खान से है, जिन्हें सीमांत गांधी कहा जाता है, लाल कुर्ता संगठन या लाल संगठन, ठीक है। नेक्स्ट है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पूर्ववर्ती संस्था, पूर्ववर्ती कौन सा था? ठीक है, आपसे ये क्वेश्चन पूछ रहा है तो इसका आंसर हो जाएगा इंडियन एसोसिएशन। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना, भारतीय संघ की स्थापना, इसका हिंदी क्या है? भारतीय संघ। तो भारतीय संघ की स्थापना किसने किया? 1876 में किया। किन्होंने किया? तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने आनंद बोस की सहायता से इंडियन एसोसिएशन की स्थापना किया। और वही 1886 में जब कोलकाता में अधिवेशन होता है जिसकी अध्यक्षता दादा भाई नेहरू जी कहते हैं, तो इंडियन इसी इंडियन एसोसिएशन जो है मर्ज हो जाता है किसमें? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में। तो याद रखिएगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पूर्ववर्ती संस्था क्या है? इंडियन एसोसिएशन। इसका हिंदी क्या है? भारतीय संघ। एक है ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन, यहां ए होगा ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन, इसकी स्थापना किसने की? तो उसके बारे में आप लिख लीजिएगा। इसकी स्थापना कब हुई पहले इसको याद रखिएगा, 29 अक्टूबर, उनतीस अक्टूबर अठारह सौ इक्यावन, अठा, 1851 में जो है इसकी स्थापना जो है राधाकांत देव, राधाकांत देव, नोट कर लीजिएगा, राधाकांत देव व, व देवेंद्र नाथ टैगोर, व देवेंद्र नाथ टैगोर, देवेंद्र नाथ टैगोर ने किया था। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना 1876 में, कभी असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर से के थ्रू पूछ सकता है। इंडियन नेशनल यूनियन, इसकी स्थापना अठारह सौ चौरासी में किया। किसने किया? ए ओ ह्यूम ने। आप पूछ सकते, पूछिएगा अरे सर ए ओ ह्यूम ने तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किया। नहीं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो नाम पड़ा वो 1885 के अधिवेशन जो बंबई में हुआ था उसमें उसका नाम जो इंडियन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पड़ा। उससे पहले जो स्थापना जो हुआ था 28 दिसंबर 1885।
को स्थापना के समय में इसका नाम इंडियन नेशनल यूनियन ही था, जिसको, जिसकी स्थापना ए ओ ह्यूम ने किया था। ये ब्रिटिश ना, ब्रिटिश जो है अधिकारी था, जो भारतीय सिविल सेवा का जो है अधिकारी रहा था। तो इन, इसने रिटायर आदमी था, इसने जो है इंडियन नेशनल यूनियन की स्थापना की अठारह सौ चौरासी में। यही इंडियन नेशनल यूनियन अर्थात अठारह सौ पचासी में इसका नाम क्या हो गया, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस। किस, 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 किसके एडवाइस पर इसका नाम इंडियन नेशनल यूनियन से इंडियन नेशनल कांग्रेस हो गया? तो दादा भाई नौरोजी के एडवाइस से जो है इंडियन नेशनल यूनियन को अठारह सौ पचासी के पहला अधिवेशन में ही इसका नाम बदल के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कर दिया गया। इसको याद रखिएगा। तो अठारह सौ चौरासी में इसकी स्थापना ए ओ ह्यूम ने की। इंडियन लीग की स्थापना कब हुई, इसको भी याद रखिएगा। अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में शिशिर कुमार घोष ने किया। शिशिर कुमार घोष ने, शिशिर कुमार घोष ने किया। किसका? तो इंडियन लीग का। एक है इंडिया लीग, इसको भी याद रखिएगा। एक है India League, India League, India League, इसकी स्थापना 1916 में किसने किया? एनी बेसेंट ने किया, एनी बेसेंट ने किया, एनी बेसेंट ने जो है किया। ठीक है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है, बिहार के एक वकील जिसने असहयोग आंदोलन के दौरान अपनी वकालत को छोड़ दिया था। हमने आपको बताया था प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस में, इसको जो है ये रिपीटेड क्वेश्चंस देखिए बीपीएससी द्वारा फिर पूछा गया है। तो कई सारे जो है रिपीटेड ही क्वेश्चंस रहते हैं, घुमा फिरा के जो है इस बार ये पूछेगा तो अगली बार राजेंद्र प्रसाद से जो है कुछ और पूछेगा। तो इसकी आंसर क्या है, अपनी वकालत छोड़ दिया तो राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, तो राजेंद्र प्रसाद जो है इन्होंने असहयोग आंदोलन के दौरान जो है अपनी वकालत इन्होंने छोड़ दिया था। नेक्स्ट है कैबिनेट मिशन भारत कब आया, बहुत बार क्वेश्चंस पूछा गया है, इसको याद रखिएगा। मार्च 1946 में, मार्च 1946 में कैबिनेट मिशन जो है भारत आया। ठीक है, उस समय में जो है भारत के जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे, तो ये भी याद रखिएगा, मौलाना अबुल कलाम आजाद, मौलाना अबुल कलाम आजाद, मौलाना अबुल कलाम आजाद, इसको भी याद रखिएगा। ये सबसे कम उम्र के जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे और सबसे लंबे समय तक ये रहे, 1940 से लेके 1945 तक। अब इस दौरान जो जो भी घटनाएं हुई भारत में, यदि क्वेश्चंस पूछेगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे, तो आप याद रखिएगा, चाहे क्रिप्स मिशन हो या बेबेल योजना हो, सब इनके समय में हुआ, क्वेश्चंस आपसे पूछ सकता है। तो मार्च 1946 में जो है कैबिनेट मिशन आया, तो उस समय में कैबिनेट मिशन में कौन-कौन से सदस्य, सदस्य थे ये भी याद रखिएगा। इसके अध्यक्ष कौन थे, तो P Lawrence, sir P, sir P Lawrence इसके जो है अध्यक्ष थे कैबिनेट मिशन के, सर पी लॉरेंस।
इसको आप याद रखिएगा, A B Alexander, A B Alexander, ठीक है। उसके बाद इसमें एक और सदस्य थे जिसका नाम क्या है, जो इससे पहले लेके आए थे एक मिशन 1942 में जो है कौन सा मिशन लेके आए थे ये, तो उनके बारे में भी आप जो है याद रखिएगा, ठीक है। स्टोफर्ड क्रिप्स, इनका नाम क्रिप्स मिशन आया था ना, sir P Lawrence, Stafford Cripps और ए बी अलेक्जेंडर, आप जो है याद रखिएगा। ये तीन सदस्य थे कैबिनेट मिशन के समय। अब ये क्वेश्चन पूछेगा कैबिनेट मिशन जब भारत आया उस समय में जो है ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे, तो अब क्या होगा, क्लीमेंट एटली, ठीक है। क्लीमेंट एटली जो एटली जो थे उस समय में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे, तो ये भी याद रखिएगा। कैबिनेट मिशन आया कब, तो मार्च 1946 को आया, ठीक है। अब क्वेश्चन ये पूछता है कि कैबिनेट मिशन ने क्या किया, तो कैबिनेट मिशन ने पाकिस्तान की मांग को खारिज कर दिया, अस्वीकार कर दिया। क्वेश्चन पूछता है कैबिनेट मिशन से कि कैबिनेट मिशन से जो है कौन सहमत थे, उसकी सोच से जो है उसके बाद जो पॉइंट रखा था भारतीयों के सामने, कांग्रेस के सामने, मुस्लिम लीग के सामने, तो उस उसके बातों से कौन सहमत थे, इसको भी याद रखेगा। तो महात्मा गांधी जो है इससे सहमत थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चटगांव शास्त्रागार छापा छापे की योजना किसके द्वारा बनाई गई, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सूर्य सेन। सूर्य सेन जो है ने इन्होंने क्या किया, इन्होंने इंडियन रिपब्लिकन आर्मी का स्थापना किया। ये भी याद रखिएगा, Indian Republican, Indian Republican Republican Indian Republican Army की स्थापना किया। कब किया, 18 अप्रैल 1930 को, 1930 को जो है इंडियन रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना किया। और ये आर्मी क्या किया, चटगांव वर्तमान में बांग्लादेश में है, तो चटगांव में इन्होंने छापे मारे और वहां से जो है हथियार को जो है अपने अंदर कर लिया, चटगांव शास्त्रागार छापे। तो किन्होंने किया, किनके नेतृत्व में हुआ, सूर्य सेन और इंडियन रिपब्लिकन आर्मी के जो सदस्य थे वो शामिल थे, उन्होंने जो है चटगांव में छापा मारा और वहां से जो है उन्होंने हथियार बरामद किए। उस, उसके बाद 1933 में, 1933 में 19 फरवरी 1933 को, 19 फरवरी 1933 को इनको गिरफ्तार कर लिया जाता है, इनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। उसके बाद 12 जनवरी 1933 को, 12 जनवरी 1933 को, सॉरी 12 जनवरी 1934 को इन, इनको फांसी दे दी जाती है। याद रखिएगा, इनको फांसी दे दी जाती है। कब, 12 जनवरी 1934 को सूर्य सेन को। किसके कारण, चटगांव शास्त्रागार छापा का छाप, छापा जिन्होंने मारा था, इंडियन रिपब्लिकन आर्मी, जिसकी स्थापना इन्होंने 18 अप्रैल 1930 की, ठीक है।
नेक्स्ट है, किसकी विफलता के बाद जो है स्वराज पार्टी का गठन किया गया? बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया स्वराज पार्टी से, तो किसकी असफलता के बाद? असहयोग आंदोलन 1920 और 22 को जो असहयोग आंदोलन हुआ था, वो असहयोग आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो 1 अगस्त 1920 को। 4 फरवरी 1922 को जो है गांधी जी ने चौरा चौरी कांड के बाद जो है उसको असहयोग आंदोलन का बंद कर दिया। और असहयोग आंदोलन के बारे में उन्होंने बोला ये हमारी हिमालय जैसी क्या थी, गलती थी। इन्होंने किसके बारे में बोला? असहयोग आंदोलन के बा-, के बारे में बोला। तो असहयोग आंदोलन से ये क्वेश्चन पूछ सकता है। असहयोग आंदोलन की जो है अधिवे जो शुरुआत हुई थी वो किस अधिवेशन में ये तय किया गया था कि असहयोग आंदोलन होगा? तो 1920 का जो है नागपुर अधिवेशन। अब ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि स्वराज पार्टी का गठन किसके बाद हुआ? तो ये असहयोग आंदोलन के बाद, क्योंकि 1919 अधिनियम एक्ट के तहत ये तय हुआ था कि भारतीयों को भी अब विधानमंडल में जो है शामिल किया जाएगा, ठीक है। मगर गांधी जी इससे नाराज थे, गांधी जी नहीं चाहते थे। गांधी जी को लगा कि इसमें जो है थोड़ी बहुत जो है अधिकार जो है दिया हुआ है, एक तरह से नपुंसक अधिकार अंग्रेजों के द्वारा दिया गया, लॉलीपॉप दिया गया है 1919 के एक्ट के तहत। मगर जब असहयोग आंदोलन असफल हुआ तो चितरंजन दास, जिनको देशबंधु भी बोला जाता है, देशबंधु चितरंजन दास और मो-, और मोतीलाल नेहरू, इन्होंने मिलके क्या किया, स्वराज पार्टी की स्थापना किया 1923 में। उनको लग, उनका स्वराज पार्टी की स्थापना का उद्देश्य था कि विधानमंडलों में चुनाव के जरिए प्रवेश करना और भारतीयों के लिए जो है कानून बनाना, भारतीयों के हित के लिए कुछ करना, ठीक है। ये था स्वराज पार्टी का उद्देश्य, ठीक है। तो कई बार पूछता है स्वराज पार्टी का गठन कब हुआ? 1923 में। कौन किया? सो सी आर दास, चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू, ठीक है। नेक्स्ट है ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स के लिए चुने गए भारतीय दादा भाई नौरोजी थे, जिन्होंने निम्नलिखित टिकट पर चुनाव लड़ा था। दादा भाई नौरोजी ने पूछ रहा है कि दादा भाई नौरोजी किस पार्टी पे ब्रिटेन में जो है चुनाव लड़े थे, तो ये ऑप्शन आपके सामने है, आंसर हो जाएगा लिबरल पार्टी। याद रखिएगा लेबर पार्टी, लेबर पार्टी का क्या है भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में, जब भारतीय लेबर पार्टी की सरकार बनी थी, क्लीमेंट एटली ब्रिटिश के प्रधानमंत्री बने थे, वो किस पार्टी के थे? तो लेबर पार्टी के थी। और लेबर पार्टी जब ब्रिटेन में सत्ता में आई तो भारत को स्वतंत्रता प्राप्त हुआ। ये क्वेश्चंस कई बार पूछा गया है, इसको भी याद रखिएगा। और लिबरल पार्टी से उन्होंने जो है दादा भाई नौरोजी ने चुनाव जीता, जिन्हें दादा भाई नौरोजी का बुक का नाम poverty and un British rule in India. और इनको, इन्होंने तीन अधिवेशन किया, इन्होंने तीन अधि-, अधिवेशन किया, कहाँ कहाँ पे? एक तो दूसरा अधिवेशन 1886 में कोलकाता का अधिवेशन, 1893 का लख जो है लाहौर का अधिवेशन, और 1906 का कोलकाता का अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? दादा भाई नौरोजी ने किया, ठीक है। इनको grand old man of India भी बोला जाता है, इन्हें grand gold man of India भी कहा जाता है, green gold man of India भी कहा जाता है। नेक्स्ट आइए, कौन सी पत्रिका क्रांतिकारी गतिविधियों से जुड़ी नहीं थी? मैं बार बार बोलता हूं, इसको जो है ध्यान दीजिएगा क्वेश्चंस में। तो आप ऑप्शन के सहारे से ही जो है, यदि आप थोड़ी बहुत history पढ़े हैं तो ऑप्शन के सहारे से ही जो है इस आंसर को टिक कर सकते हैं। तो इसमें यह है कि कौन सी पत्रिका क्रांतिकारी गतिविधियों से जुड़ी नहीं थी, तो आंसर हो जाएगा यंग इंडिया। क्यों? क्योंकि यंग इंडिया किन की बुक थी, पत्रिकाएं किसकी पत्रिकाएं थी ये? तो ये महात्मा गांधी की थी, एम के गांधी जी की, महात्मा गांधी जी की। और आपको पता है कि महात्मा गांधी जी क्रांतिकारी हिंसक गतिविधियों के विरुद्ध थे और वे अहिंसक के पुजारी थे, तो ऐसे में ये पत्रिका कभी भी क्रांतिकारी गतिविधियों में संलग्न नहीं हो सकती है। गदर के बारे में आपको पता है 1913 में, ठीक है, मोहन सिंह भाकना के द्वारा, ठीक है, सोहन सिंह भाकना, सॉरी सोहन सिंह भाकना ने इसकी स्थापना की थी, सोहन सिंह भाकना। उसके बाद ये पत्रिका जो है गदर पार्टी की जो है, गदर पार्टी की भी स्थापना होती है, पत्रिका शुरू में रहती है। ये कहाँ पे होती है? ये अमेरिका में, यूएसए में, सैन फ्रांसिस्को में, पश्चिमी अमेरिका में, ठीक है। इसमें जो है लाला हरदयाल जैसे नेता भी इसमें जुड़ते हैं, ठीक है। अब ये है युगांतर, तो युगांतर ये अनुशीलन समिति से अलग होके बनी थी। इसमें बहुत सारे लोग थे, जैसे अरविंद घोष, खुदीराम बोस, प्रफुल्ल चाकी। खुदीराम बोस वही जो मुजफ्फरपुर बम कांड में जो है उनको फांसी की सजा दी गई थी, और 11 अगस्त 1908 को मात्र वो 13 वर्ष के थे, और प्रफुल्ल चाकी भी उनके साथ थे, जिन्होंने जो है उनको लगा था कि पुलिस हमको मुठभेड़ में मार देगा, तो उन्होंने खुद जो है गोली मार ली थी। तो युगांतर से ही वो जो जुड़े थे, युगांतर क्रांतिकारी से, ठीक है। तो युगांतर हो गए, तो युगांत और संध्या, संध्या के जो रचयिता हैं ये भी आप लिख लीजिएगा। संध्या के रचयिता जो है ब्रह्मा बांधव उपाध्याय, ब्रह्मा बांधव उपाध्याय, ब्रह्मा बांधव उपाध्याय किसके रचयिता? संध्या के रचयिता। ब्रह्मा बांधव ने 1906 में स्वदेशी आंदोलन के दौरान जो है इसकी स्थापना की थी। स्वदेशी आंदोलन 1906 में स्वदेशी आंदोलन के दौरान जो है संध्या की जो है स्थापना की थी। युगांतर का जो है इनका जो है शिवनाथ शास्त्री के द्वारा ये है, इनके रचयिता जो है शिवनाथ शास्त्री, शिवनाथ शास्त्री, शिवनाथ शास्त्री, ठीक है, इसको भी आप याद रखिएगा। गांधी जी के और भी बुक हैं, आपको पता है, यंग इंडिया हुआ, हरिजन हुआ, आपको लिख लीजिए यहाँ पे यंग इंडिया हुआ, हरिजन हुआ, नवजीवन हुआ, यंग इंडिया, हरिजन, नवजीवन, हिंद स्वराज, इंडियन ओपिनियन, सब इनकी बुक है। और इनका एक जो है बुक भी है जिन्होंने अपने जो है मेरे सत्य के साथ प्रयोग, माय एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ, इन्हीं की बुक है। तो याद रखिए कई बार होता है यंग इंडिया, न्यू इंडिया कौन हो जाएगा, एनी बेसेंट का है, इसमें काफी कंफ्यूजन होता है, तो इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है भारतीय क्रांति की जननी के रूप में किसे जाना जाता है? तो आंसर हो जाएगा मैडम भिकाजी रुस्तम कामा, ठीक है। इन्होंने 1907 में स्टुटगार्ट जर्मनी में जो है भा-, पहला भारतीय जो है इन्होंने झंडा फहराया, ठीक है। तो कौन? मैडम मैडम भीका, मैडम भिकाजी रुस्तम कामा, और 1907 में, और ये दादा भाई नौरोजी के निजी सचिव थे। तो याद रखिएगा भारतीय क्रांति की जो माँ जो है जननी या भारतीय क्रांति की माँ किन्हें कहा जाता है? मैडम जी, मैडम भिकाजी रुस्तम कामा, जिन्होंने 1907 में नाइन उन्नीस सौ सात में, याद रखिएगा पूछ लेता है एग्जाम में, स्टुटगार्ट जर्मनी में इन्होंने पहला भारतीय झंडा इन्होंने फहराया था, इसीलिए इन्होंने भारतीय क्रांति की माँ कहा जाता है। नेक्स्ट है अखिल भारतीय फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना और आईएनए आंदोलन के सक्रिय रूप से जुड़े रहने के लिए सुभाष चंद्र बोस के साथ कौन शामिल हुए थे? क्वेश्चन पूछ रहा है कि फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना से लेके और पूरे समय तक सुभाष चंद्र बोस के साथ कौन जुड़े हुए थे, ये ऑप्शन आपके सामने है। तो आंसर हो जाएगा सील, सील भद्र याजी ने, जो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना 1939 में हुई, आपको पता है किसके बा-, किसके बाद हुआ ये अधिवेशन जो है, किसके, त्रिपुरा अधिवेशन, जिसमें जो है गांधी जी चाहते थे कि पट्टा सीतामरैया जो है कांग्रेस के अधिश-, अधिवेशन में अध्यक्ष कर अध्यक्षता हो, मगर लोगों ने किनको चुना, सुभाष चंद्र बोस। इससे नाराज हो गए गांधी जी। गांधी जी ने खुद जो है क्या कर दिया, उस म-, गम, उसके बाद सु-, सॉरी सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस की सदस्यता उन्होंने त्याग कर दी, और उसके बाद जो है आपको पता है फिर वो जर्मनी और सिंगापुर गए, फिर आज़ाद हिंद फौज का उन्होंने नेतृत्व किया। उस ये पूरे साथ उनके साथ थे शीला भद्र याजी, ये बिहार के जो है पटना के जो है निवासी थे, बिहार के क्रांतिकारी सेनानी थे ये, बिहार के जो है पटना में जो है इनका जन्म हुआ था, ये प-, बिहार के पटना के रहने वाले थे शीलभद्र याजी, ठीक है। फॉरवर्ड ब्लॉक के बारे में आपको पता ही है, मैंने आप पिछले वीडियो में भी इस विस्तार पूर्वक इसके बारे में बताया था। नेक्स्ट है असहयोग आंदोलन के दौरान अपनी परीक्षा के लिए 20 दिन के साथ पटना कॉलेज किसने छोड़ दिया था? तो आंसर क्या हो जाएगा, जयप्रकाश नारायण। देखिए इस तरह से कुछ जयप्रकाश नारायण हो या राजेंद्र प्रसाद हो, इस तरह से क्वेश्चन इनके बारे में हर साल जो है क्वेश्चंस रहता है, चाहे वीर कुंवर सिंह के बारे में हो, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस फिक्स है। फिर जयप्रकाश के नारायण के बारे में पूछेगा कौन जेल में इनको रखा गया, ठीक है, जब और जो है कौन किस जेल से भाग गए गए किस दिन भागे, उन्होंने कौन सी जैसे गुरिल्ला युद्ध के लिए उन्होंने जो है कौन सी जो है ग्रुप बनाया, भूमिगत आंदोलन की इन्होंने वो किया, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चंस जो है जयप्रकाश के नारायण के बारे में पूछता रहता है। तो ठीक है, तो आप जो है प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस को यदि आप और इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपको जो है तमाम क्वेश्चंस का जवाब जो है आपको मिल जाएगा आपके आने वाले एग्जाम के लिए। नेक्स्ट है 1919 में जब मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम पारित किया गया तब इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? देखिए क्वेश्चंस पूछ रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा लॉयड जॉर्ज। अब ये क्वेश्चन पूछ दे कि 1909 में जब मिंटो मिंटो लॉर्ड मिंटो अधिनियम पारित किया गया था तब कौन था? तो 1909 में भी यही थे लॉयड जॉर्ज, ठीक है, इसको भी याद है। 1909 के अधिनियम और 1919 के अधिनियम में दोनों समय में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री जो थे लॉयड जॉर्ज थे, जॉर्ज थे। उसके बाद क्वेश्चन पूछ, पूछ, पूछ सकता है कि अठारह में जब विद्रोह हुआ था उस समय में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो याद रखिएगा उनके ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे पामर्स्टन थे, ठीक है। अब क्वेश्चन पूछ सकता है कि 1935 के 1935 के समय में जब अधिनियम आया था तो उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो याद रखिएगा रिचर्ड एटली, रिचर्ड एटली। और भारत की आजादी के समय में क्लीमेंट एटली, दोनों में अंतर है, क्लीमेंट एटली, क्लीमेंट एटली 1935 में रिचर्ड एटली थे 1935 के अधिनियम के समय में, और 1947 के समय में जो है क्लीमेंट एटली थे, इसको आप याद रखिएगा, ठीक है। और उसके बाद क्वेश्चन पूछता है जब भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था तो उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? 1942 में, उस टाइम में कौन थे? तो आपको चर्चिल साहब थे, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक। नेक्स्ट है सर माइकल ओ डायर की 13 मार्च 1940 को लंदन में गोली मारकर हत्या कर दी गई। देखिए क्वेश्चंस जो है कई बार घुमा फिरा के पूछता है, क्वेश्चंस पूछता है कि किसने किया, तो आपको आंसर पता ही है सरदार उधम सिंह ने। क्वेश्चन पूछता है सरदार उधम सिंह ने किसको गोली मारा, तो सर माइकल ओ डायर को। सरदार उधम सिंह ने क्यों मारा, किस के कारण, तो जालियांवाला बाग हत्याकांड के कारण जो 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। डॉक्टर सब सतपाल और डॉक्टर केचुदीन के जो है विरोध में जो है लोग जो है अमृतसर के और अमृतसर के जालियांवाला बाग में जमा हुए थे। उसके बाद जो है हमने आपको बताया था कि ये पंजाब के उस समय गवर्नर रहते हैं और, और ब्रिटिश उस समय में जो है अंग्रेज का जो पंजाब में सेनापति जो रहता है, हेड रहता है, वो जनरल डायर रहता है। तो दोनों के आदेश पे जो है वहाँ पे जो है गोली चला दी गई थी। तो सरदार उधम सिंह ने ठीक 21 साल के बाद, ये डेट याद रखिएगा 13 मार्च 1940 को, ठीक 21 वर्ष के बाद उन्होंने लंदन में जो है किसको मारा, माइकल ओडायर को जो है गोली मार दी गई। फिर इनको जो है लंदन में ही सरदार उधम सिंह को जो है फांसी की सजा दे दी जाती है। नेक्स्ट है 1936 में लखनऊ अधिवेशन में पहले अध्यक्ष कौन चुने गए थे? ठीक है, बार बार रिपीटेड क्वेश्चन, स्वामी सहजानंद सरस्वती। कहां पे हुआ था? लखनऊ में हुआ था। पहले महासचिव कौन चुने गए थे? तो क्या आंसर हो जाएगा? एनजी रंगा। अब क्वेश्चन पूछेगा दूसरे, यदि 1937 में लिख देगा, 1937 में फैजपुर में अखिल भारतीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन चुने गए थे? तो एनजी रंगा। ठीक है, नेक्स्ट है यूरोपियन बागान मालिकों द्वारा किसानों को शोषण और महात्मा गांधी का ध्यान किसने आकर्षित किया? तो आंसर क्या हो जाएगा? राजकुमार शुक्ल। इसके बारे में आपको बताने की जरूरत नहीं है, मैंने इसके बारे में काफी डिटेल से जो है पिछले वीडियो में हम बताए हैं। किस अधिवेशन में वो मिलते हैं? 1916 के लखनऊ अधिवेशन। अंबिका चरण मजुमदार जो है उस अधिवेशन की अध्यक्षता करते हैं, जहां पे राजकुमार शुक्ल जो है चंपारण के बारे में गांधी जी को बताते हैं। फिर गांधी जी 1917 में चंपारण आते हैं, जो गांधी जी का पहला सत्याग्रह, पहला सविनय अवज्ञा आंदोलन रहता है। नेक्स्ट है, मेरे विश्वास में कांग्रेस अपने पतन के लिए डगमगा रही है और भारत में रहते हुए मेरी सबसे बड़ी महत्वाकांक्षाओं में से एक है कि मैं इसे शांतिपूर्ण निधन में सहायता करूं। यह किसने लिखा है? ठीक है, ऑप्शन आपके सामने है। ये बोल, इसमें ये बोल रहा है कि, कि किस व्यक्ति ने ये बोला है कि मैं जब तक इंडिया में हूं, कांग्रेस जो है मेरी सबसे बड़ी महत्वाकांक्षा ये है कि मैं कि कांग्रेस जो है, इन्होंने ये बोला है कि मेरे विश्वास में कांग्रेस अपने पतन के लिए डगमगा रही है और भारत में रहते हुए मेरी सबसे बड़ी महत्वाकांक्षी यही है कि मैं इसे शांतिपूर्ण निधन से सहायता करूं। इन्होंने कि, किसने इन्होंने बोला है? देखिए दोस्तों, जब अठारह सौ पचासी ईस्वी में कांग्रेस की स्थापना हुई तो एक मानी जाती है कि एक चाल थी, क्योंकि एक जो कांग्रेस की स्थापना करता भी कौन थे? अंग्रेज थे, ब्रिटिश अधिकारी थे, ब्रिटिश जो है ब्यूरोक्रेट्स थे ए ओ ह्यूम। तो अंग्रेजों को लगा था कि ये जो है इसमें जो है जो भी कांग्रेस के कार्यकर्ता आएंगे वो हमारे साथ जो है सहयोग करेंगे। मगर शुरुआत में तो अंग्रेज भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने सहयोग की नीति तो जरूर अपनाई, क्योंकि उनको लगा था यदि हम सहयोग नहीं करेंगे तो हमको क्या करेंगे, वो जो है दबा दबा देंगे। मगर धीरे धीरे उनको ये नहीं लगा कि लोगों का सपोर्ट इनका आना इनका शुरू हो जाएगा। जब 1900 में आसपास जो है ये लॉर्ड कर्जन, इसका आंसर क्या हो जाएगा? लॉर्ड कर्जन। जब लॉर्ड कर्जन भारत के वायसराय बनते हैं तो इनको, इनका यही महत्वाकांक्षा रहता है इंडिया में आने के बाद कि हम जो है कांग्रेस जो है को ख़त्म करना है, धीरे धीरे इसको जो है हमको ख़त्म कर देना, यही मेरी एक मेरी मेरा एम है भारत में रह के। तो ये कथन किसने कहा था? ये कथन उन्होंने मद्रास के गवर्नर को 1900 में एक लेटर लिखा था, मद्रास के गवर्नर को, जिसमें उन्होंने इस बात का जिक्र किया था। कौन? लॉर्ड कर्जन। इस समय में भारत के वायसराय कौन रहते हैं? लॉर्ड कर्जन जो है उन्होंने ये बात की थी। और स्वदेशी आंदोलन आपको पता है उस समय इन्होंने ही किया था, और इस समय भारत के वायसराय भी कौन रहते हैं? लॉर्ड कर्जन रहते हैं। उन्होंने कांग्रेस के बारे में ये रखा था कि मैं जब तक भारत में रहूँ कांग्रेस जो है खत्म होना चा-, हो जाना चाहिए, ठीक है। तो यही बात जो है किन्होंने कहा, ये आपसे क्वेश्चन पूछा। कई बार जो है ये भी क्वेश्चन पूछता है कि ये किन्होंने कहा। जैसे लॉर्ड डफरिन ने एक बात बोला था कि कांग्रेस जो है बहुत सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक लोगों का प्रतिनिधि है, सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक लोगों का प्रतिनिधि है। ये बात किसने कहा था? तो ये बात किसने कहा था? तो लॉर्ड डफरिन ने कहा था। इसको भी आप याद रखिएगा। एक बात लाला लाजपत राय ने भी कांग्रेस के बारे में बोला था, उसको भी याद रखिएगा कि उन्होंने ये बोला था कि कांग्रेस जो है लोगों के द्वारा जो है प्रेरित नहीं है, ना, ना ही लोगों के द्वारा जो है योजनाबद्ध तरीके से कांग्रेस की स्थापना की गई है। तो ये कथन किसने कहा था? तो लाला लाजपत राय ने कहा था। इसको भी आप याद रखिएगा। तो ये तीन कथन कांग्रेस के बारे में बोला। ये कथन लॉर्ड कर्जन ने बोला, और कांग्रेस जो है सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यकों का प्रतिनिधित्व है लॉर्ड डफरन, लॉर्ड डफरिन ने कहा, जो 1885 में कांग्रेस की स्थापना के समय में ये जो है वायसराय रहते हैं। और जो कांग्रेस जो है लोगों के द्वारा प्रेरित नहीं है, न लोगों के द्वारा योजनाबद्ध तरीके से है, किसने कहा? तो लाला लाजपत राय ने कहा, ठीक है। नेक्स्ट है, मुसलमान यदि संतुष्ट हैं और संतुष्ट होते हुए भारत में ब्रिटिश सत्ता का सबसे बड़ा गढ़ बन जाता है, ये किसने लिखा? ये एक बुक है इनकी, डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर की, W sir William Hunter, sir W William Hunter इनका पूरा नाम है। इनकी एक बुक है द इंडियन मुसलमान, द इंडियन मुसलमान, द इंडियन मुसलमान। इन्होंने इस बुक में ये लिखा था, किसकी बुक है? डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर की। इन्होंने लिखा था कि मुसलमान यदि संतुष्ट है, संतुष्ट होते हुए भारत में ब्रिटिश सत्ता, कहने का अर्थ हुआ यदि मुसलमान ब्रिटिश सत्ता के साथ संतुष्ट है और मुसलमान ब्रिटिश सत्ता के साथ है तो हम भारत में लंबे समय तक जो है अपना साम्राज्य को स्थापित कर सकते हैं। ये किन्होंने कहा था? तो डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर ने कहा था। उनकी एक बुक है जिनका नाम है द इंडियन मुसलमान, इसको भी आप जो है याद रखिएगा। इनका पूरा नाम है sir William, sir William Wilson Hunter, sir William Sir William Wilson Hunter, sir William Wilson Hunter, W W Hunter, ठीक है। नेक्स्ट है, बिरसा मुंडा को सोते समय कब पकड़ लिया गया था? तो याद रखिएगा, बिरसा मुंडा के बारे में जानते हैं, मुंडा विद्रोह का नेतृत्व उन्होंने किया था। मुंडा विद्रोह कब हुआ था? तो अठारह सौ पंचानवे में हुआ था मुंडा विद्रोह, ठीक है, जिनका नेतृत्व किन्होंने किया था? बिरसा मुंडा ने किया था। बिरसा मुंडा विद्रोह को क्या बोला जाता है? उल उलगुलन विद्रोह, उलगुलन विद्रोह भी कहा जाता है, याद रखिएगा उलगुलन विद्रोह। क्वेश्चन पूछ सकता है उलगुलन विद्रोह का, का संबंध किससे है? तो बिरसा मुंडा से है, ठीक है। और इनको धरती आबा भी कहा जाता था, धरती का आबा, जगत पिता। धरती आबा किसे कहा जाता है? धरती आबा, इसका हिंदी में अर्थ हुआ जगत, जगत के पिता, ठीक है, जगत के पिता किसको बोला जाता है? बिरसा मुंडा जी को जो है बोला जाता था, बोला जाता है, ठीक है। और अठारह सौ पंचानवे में मुंडा विद्रोह का नेतृत्व किया और तीन फरवरी को, तीन फरवरी उन्नीस सौ को इनको जंगल में सोते हुए इनको अंग्रेज के द्वारा पकड़ लिया गया था। तो आंसर क्या है? तीन फरवरी उन्नीस सौ को, याद रखिएगा। तो आंसर इसमें क्या हो जाएगा? ई, क्योंकि ऑप्शन में आपका तीन फरवरी नाइनटीन हंड्रेड नहीं है, इसको आप याद रखिएगा। इनको जगत पिता या धरती आवा कहा जाता है। और नौ जून उन्नीस सौ को, ये भी डेट याद रखिएगा, नौ जून नाइनटीन हंड्रेड को जेल में जो है इनकी आकस्मिक जो है मृत्यु हो जाती है। कब? नौ जून उन्नीस सौ को, ठीक है। अब पकड़ा कब जाते हैं ये? तो तीन फरवरी उन्नीस सौ को। मुंडा विद्रोह कब हुआ था? तो अठारह सौ पंचानवे में, जिसको उलगुलन विद्रोह भी कहा जाता है, जिसका नेतृत्व बिरसा मुंडा ने किया था। और इनको धरती आबा और जगत के पिता भी कहा जाता है। नेक्स्ट है बीपीएससी का सदाबहार क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान बिहार में क्रांतिकारियों का नेता कौन था? तो आंसर क्या हो जाएगा? बाबू कुंवर सिंह। तो ये था साठ से बासठवीं में पूछे गए इंडियन modern history और बिहार modern history से पूछे गए क्वेश्चंस। और आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अभी हम अभी तक हमारे चैनल MyOnlinePrep को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you, all the best for your exam.